स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel की तरफ से भी दीदी नमस्कार। आज दीदी हम कुछ अलग बात करने जा रहे हैं आपसे। प्लीज़ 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 आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को बिल्कुल छोड़ के ना जाए, अंत तक देखती रहें, क्योंकि आप भी एक महिला हैं, आपको जागरूक करना हमारा कर्तव्य है। हम भी दीदी एक महिला ही हैं। हमारा उद्देश्य यही है कि हमारी हर बहन, हमारी हर दीदी जो है, घर घर की बहन जो है कि आगे बढ़े, गरीबी से बाहर निकल जाए और उनका कहीं भी शोषण ना हो, क्योंकि महिलाओं का हर प्रकार से शोषण होता है, यह आप भी जानती हैं, चाहे वो घर हो या बाहर। शोषण तो जो ही चाहे वही कर लेता है, लेकिन महिलाएं चुप्पी साधती हैं, उसी से सबसे बड़ी परेशानी उनके लिए बढ़ती है। आपको बता दें दीदी, सरकार की वन स्टॉप सेंटर स्कीम है कई मायनों में खास। जानिए किन महिलाओं को मिलता है फ़ायदा, तो इसके बारे में आप विस्तार से वीडियो अंत तक देखिए और समझिए। और इस वीडियो को दीदी आपसे प्लीज़ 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 निवेदन है, ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप है मैसेज कर दीजिए। एक महिला अगर किसी भी तरह की हिंसा झेलती है तो उसकी जल्द से जल्द मदद करने की ज़रूरत पड़ती है, जैसे मेडिकल सपोर्ट, कानूनी सहायता, अस्थायी रूप से रहने के लिए स्थान, मानसिक और भावात्मक सहयोग। आपको बता दें दीदी, एक महिला अगर किसी भी तरह की हिंसा झेलती है तो उसकी जल्द से जल्द मदद करने की ज़रूरत पड़ती है, जैसे मेडिकल सपोर्ट, कानूनी सहायता, अस्थायी रूप से रहने के लिए स्थान, क्योंकि सबसे पहले महिलाएं इसी से संकोच खाती हैं कि हमें रहने का कहीं स्थान नहीं है। मानसिक और भावात्मक सहयोग, इस कंडीशन में ये बेहद ज़रूरी हो जाता है कि उस महिला को ये सभी मदद एक ही स्थान पर मिल जाए और उसे अलग-अलग जगहों पर भटकने की ज़रूरत ना पड़े। इसी को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने वन स्टॉप सेंटर योजना की शुरुआत की। इसके तहत किसी भी महिला को जिस तरह की भी मदद चाहिए वो इस योजना के तहत आने वाले मुख्य बिंदुओं को, जी हाँ, मुख्य बिंदुओं को जान कर ले सकती है। आपको बता दें दीदी, वन स्टॉप सेंटर योजना भारत सरकार ने एक अप्रैल दो हज़ार पंद्रह को हिंसा प्रभावित महिलाओं को समर्थन करने के लिए लागू की थी। ये योजना मूल रूप से सखी के नाम से जानी जाती है।
इस योजना को महिला और बाल विकास मंत्रालय ने तैयार किया है। इस योजना के जरिए पूरे देश में सिलसिलेवार तरीके से प्राइवेट और सार्वजनिक दोनों स्थानों पर हिंसा से प्रभावित महिलाओं को एक ही जगह पर सबको लाकर समर्थन और सहायता देने के लिए कई वन स्टॉप सेंटर बनाए जा रहे हैं। इस योजना के अंतर्गत ओ एस सी हिंसा, जाति, वर्ग, धर्म, सेक्सुअल ओरिएंटेशन या फिर किसी भी तरह की वैवाहिक स्थिति से प्रभावित अठारह साल से कम उम्र की लड़कियों समेत सभी महिलाओं का समर्थन किया जाएगा। चलिए दीदी जानते हैं क्या है वन स्टॉप सेंटर स्कीम। जी हाँ, इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। वन स्टॉप सेंटर स्कीम का मतलब है दीदी एक ऐसी व्यवस्था जहां हिंसा से पीड़ित कोई भी महिला सभी तरह की मदद एक ही छत के नीचे एक साथ पा सकती है। आपको बता दें दीदी, इन सेंटर्स को अस्पतालों में चलाया जाता है जहां मेडिकल एंड लीगल एंड अस्थायी रूप से रहने के लिए जगह, केस फाइल करने के लिए मदद, काउंसलिंग, सब कुछ एक ही जगह पर उपलब्ध होती है। जस्टिस उषा मेहरा ने भी अपनी रिपोर्ट में ऐसे सेंटर्स को स्थापित करने की जरूरत को लेकर जोर दिया था। आपको बता दें दीदी, इस सेंटर में कौन जा सकता है। इस सेंटर में किसी भी तरह की हिंसा झेल रही महिला, जी हाँ दीदी, किसी भी तरह की हिंसा झेल रही महिला, बलात्कार, लैंगिक हिंसा, घरेलू हिंसा, trafficking, acid attack victim, witch hunting, दहेज संबंधित हिंसा, सती बाल यौन शोषण, बाल विवाह, भ्रूण हत्या जैसे मामलों से पीड़ित कोई भी महिला यहाँ जा सकती है। इस योजना के अंतर्गत केवल महिलाओं के लिए कई सारी सेवाओं को उपलब्ध कराई गई है, जिसके लिए हेल्पलाइन भी दिए गए हैं। इन सेवाओं के बारे में हम आपको यहाँ बता रहे हैं। बता दें दीदी, इन सभी परिस्थितियों में से ये सेंटर महिलाओं की मदद करता है। आपातकालीन प्रतिक्रिया और बचाव सेवाएं, medical facility, F I R दर्ज करने में महिलाओं की सहायता, साइकोलॉजिस्ट, सोशल फेवर और गाइडेंस, कानूनी सहायता और परामर्श, शरण, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सुविधा, फंड।
इस योजना को निर्भया फंड के जरिए फंडेड किया जाएगा। केंद्र सरकार की इस योजना के तहत राज्य सरकार केंद्र शासित प्रदेश के प्रदेश प्रशासनों को सौ फीसदी फंड की मदद की जाएगी। आप सभी दीदियों से हमारा विनम्र निवेदन है कि प्लीज़ प्लीज़ दीदी, आप इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में सभी में शेयर कर दें, चाहे वो आपका ग्रुप ही क्यों ना हो। जी हाँ, अगर आपका डी एन आर एल एम का ग्रुप है या आप किसी स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हैं, आपके पास कई व्हाट्सएप नंबर होंगे, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि महिलाओं को जागरूक होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि बहुत सी ऐसी महिलाएं हैं जो घर में शोषण हो रहा है लेकिन वह कहीं रह नहीं सकती, इसके डर से कहीं कंप्लेन नहीं करती। अगर दीदी आपके आसपास कोई ऐसी महिला दिखे जो वाकई में काफ़ी परेशान हो, बहुत ज़्यादा शोषण किया जा रहा हो, पहले तो आप स्वयं उसकी मदद करें। अगर आप मदद करें उसकी, अगर कुछ मदद हो जाए और स्थिति सुधर जाए तो अच्छी बात है, अगर नहीं सुधरती है तो प्लीज़ आप उसकी हेल्प ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, क्योंकि हर कोई खड़ा है ऐसी महिलाओं को आगे ले जाने के लिए और उनके दुख को कम करने के लिए। क्योंकि यह आप भी जानती हैं, जिस दीदी पे जो बीतती है वही जानती हैं, वह किसी से कह नहीं सकती, लेकिन हम आपके साथ आपका दुख ज़रूर शेयर करेंगे। अगर आपको कोई दिक्कत है तो हमारे मोबाइल नंबर पे फ़ोन कर सकती हैं, मैसेज कर सकती हैं। हमारा मोबाइल नंबर भी नोट कर लीजिए, six three eight seven eight seven seven six six two. ये हमारा मोबाइल नंबर, व्हाट्सअप नंबर दीदी दोनों ही है। मैसेज भी कर सकती हैं, कॉल भी कर सकती हैं। आप बने रहिए, हमेशा हमेशा हमारे साथ जुड़े रहिए। आपसे हमारा यही निवेदन है, प्लीज़ दीदी हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए। आपसे निवेदन है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। धन्यवाद। जय आजीविका।